सब्सक्राइब कीजिए Techno Rohit यूट्यूब चैनल को और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आज हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं Samsung Galaxy A52s को। Samsung Galaxy A52s 5G Samsung का मोस्ट अवेटेड स्मार्टफोन था। बहुत सारे लोग इस स्मार्टफोन के लिए वेट किए। आज हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे कि इस फ़ोन के साथ हमें बॉक्स में और क्या देखने को मिलता है। सबसे पहले बात करते हैं इस फ़ोन के ही बारे में, तो ये फ़ोन सिमिलर है Samsung Galaxy A52 5G 4G से, आपको ज़्यादा डिफरेंट देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ तक कि जो लुक है, जो साइज है, जो डायमेंशन है, वो सभी आपको सेम मिलेगा जो आप लोगों को A52 4G में देखने को मिलता है। नो डाउट फ़ोन देखने में काफ़ी प्रीमियम, काफ़ी सुंदर लगता है। इन हैंड काफ़ी अच्छा फील आप लोगों को यहाँ पर मिलेगा। फ़ोन का डिज़ाइन मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद आया। अगर मैं बात करूँ सामने से तो आपको 6.5 इंचेस का एक 1080p super AMOLED display मिलेगा। इसमें आप लोगों को 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाएगा, जो कि एक अच्छी बात है। सबसे जो चेंजेस है वो दो ही चीज़ों में यहाँ पर सैमसंग ने किया है, एक तो प्रोसेसर में और दूसरा जो रिफ्रेश रेट है। A52s 5G में आप लोगों को 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है और क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 778G का SoC देखने को मिल जाता है। फ़ोन का सेटअप आप लोग देख सकते हैं कि किस तरह से, अगर आप फर्स्ट टाइम कोई भी सैमसंग का स्मार्टफोन इस्तेमाल मतलब परचेस किए हैं तो सेटअप करना इजी है, वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। मुझे ये फ़ोन काफ़ी पसंद आया, लेकिन जो प्राइसिंग सैमसंग ने रखा है थोड़ा सा यहाँ पर मैं इसे ओवर प्राइस बोलूँगा। एटलीस्ट छः G B one twenty eight G B अगर तीस हज़ार भी रहता और आठ G B one twenty eight G B बत्तीस हज़ार, तो यहाँ पर एक अच्छा किलर डील बोल सकता था। लेकिन पैंतीस हज़ार से ऊपर सैमसंग का ए सीरीज का स्मार्टफोन, ये थोड़ा मुझे ओवर प्राइस लग रहा है। नो डाउट फ़ोन का प्रोसेसर अच्छा है, फ़ोन का डिज़ाइन अच्छा है। फ़ोन के बारे में मैं कुछ नहीं बोलूँगा क्योंकि फ़ोन सच में काफ़ी अच्छा है। फ़ोन का जो लुक है ये पर्सनली मुझे काफ़ी पसंद आया, क्योंकि स्लिम में सबसे अच्छा फ़ोन इसे आप लोग बोल सकते हैं। 4500 मिली एम्पियर की बैटरी मिलता है, लेकिन जो ओवरऑल इसका डायमेंशन है, जो डिज़ाइन दिया है सैमसंग ने यहाँ पर, एक प्रीमियम फील एक प्रीमियम फील होता है इन हैंड में। और टाइप सी का चार्जर है और आप लोगों को एक हेडफोन जैक भी मिलता है, जो कि आज के टाइम में बहुत सारे कंपनी अपने स्मार्टफोन में नहीं दे रहे हैं, तो वो भी यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगा। ओवरऑल एक अच्छा फ़ोन है, लेकिन प्राइसिंग अगर थोड़ा और कम रहता तो मेरे ख्याल से ज़्यादा बेहतर यहाँ पर हो सकता था। बाकी आप लोग स्पेस तो जानते हैं कि इसमें आपको क्या मिलता है क्या नहीं मिलता है। देखते हैं कि सैमसंग क्या इस पूजा में, दिवाली या फिर दुर्गा पूजा में कोई ऑफर देता है या फिर नहीं देता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप लोग चैनल में पहली बार आए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.